Wind turbine कैसे काम करता है और इससे बिजली कैसे बनाई जाती है, चलो थ्री Animation से समझते हैं। सबसे पहले तो ये समझो कि Wind Turbine को कैसे बनाई जाती है। Wind Turbine को बनाने के लिए छोटे छोटे टुकड़े को एक के ऊपर एक रख के कस दिया जाता है। Wind Turbine सॉलिड नहीं होते हैं जैसे जैसे इसका काम ऊपर तक बढ़ता है, इसे पतला करते जाता है और इसे अंदर से खोखला इसलिए रखा जाता है ताकि बिजली केबल को अंदर ही अंदर नीचे ला सके। प्लस में इसके अंदर एक सीढ़ी भी दिया जाता है ताकि अगर कभी भी Wind Turbine के ऊपर में कोई भी खराबी हो, उसे आसानी से इन सीढ़ियों की मदद से जाके ठीक कर सके। ये Wind Turbine 80 से 100 फीट तक ऊँचा रहता है और इसमें तीन ब्लेड लगाया जाता है, जिसमें से हर एक ब्लेड की लंबाई लगभग 60 फीट तक होता है। Wind Turbine का ये वाला पार्ट सबसे मेन होता है, यहीं पे ही बिजली बनाने का सब सामान सेट किया जाता है। इसका लंबाई चौड़ाई लगभग एक थ्री पी एच फ्लैट के बराबर होता है।